तो गाइस Renko के एक और लर्निंग वीडियो में आप लोगों का स्वागत है और आज मैं आपको बताऊंगा कैसे आप लोग Renko को निफ्टी में ट्रेड कर सकते हो। पर सबसे पहले मैं आपको लोग कुछ रिजल्ट दिखाना चाहूंगा कि अगर आप लोग इस स्ट्रेटजी का यूज करते हो तो आपको कैसे रिजल्ट देखने को मिलता है। और ये पूरी Renko बेस्ड स्ट्रेटजी है, तो आप लोग प्लीज इसे कोई भी स्टॉक या चार्ट पे इस्तेमाल मत करना, यानी कैंडल स्टिक पे आप लोग इसे लगा के ट्राई मत करना। तो अगर आपको दिखता है कि लाइक ये हमारा एंट्री और ये रहा हमारा प्रॉफिट बुकिंग का एक लेवल जो हमारा हाईएस्ट निकल के आता है यहाँ तक। अगर आप लोगों को देखा जाए कि लाइक एंट्री के बाद आपका अगर आप सही तरीके से ट्रेल करोगे तो आपको कितने पॉइंट मिलते हैं, तो आपको 104 पॉइंट यानी हाफ परसेंट आप निफ्टी में निकाल सकते हो। और आप सोच सकते हो कि ये लाइक स्ट्रेटजी कितनी ज़्यादा कमाल की होने वाली है, कितनी ज़्यादा पावरफुल और सिंपल होने वाली है। अब देखो, जो मैंने पहले आप लोगों को बताया था कि बैंक निफ्टी में आप लोग कैसे यूज कर सकते हो, तो बैंक निफ्टी में क्या है कि वहाँ जो डब्लू पैटर्न है या जो एम पैटर्न है वो बहुत ही अच्छे तरीके से काम करते हैं। अब जैसे यहाँ देखोगे तो ये आपको सिंपली डब्लू दिख रहा है, ठीक है। तो लाइक इस तरह से एक लेग नीचे एक लेग ऊपर अच्छा काम किया है, बहुत लोगों ने पैसे बनाए होंगे। पैटर्न में सबसे बड़ा दिक्कत ये था कि अब जैसे ये मान लो ये किसी को इस तरह से एम दिख रहा होगा, अब मान लो कि कोई अगर इसी चीज़ को यहाँ से देखना शुरू करे लाइक तो उसे इस तरह से एक डब्लू दिख रहा होगा, ठीक है। तो मैं इसका कलर चेंज कर देता हूँ। तो अगर आप इस तरह से देखोगे तो ये एक डब्लू दिखेगा, अगर कोई ऐसे देखेगा तो एम दिखेगा। ये जो पैटर्न है ये बहुत ही अच्छा है, पर हम लोग इसे यूज नहीं करने वाले हैं, हम इसके साथ फिबोनाची को यूज कर देंगे। और आप लोग अगर मुझे पहले से जानते हो तो आपको पता ही होगा कि मैं फिबोनाची का कितना बड़ा फैन हूँ, मैं कितना ज़्यादा फिबोनाची टूल यूज करता हूँ। और ये कुछ उसकी फिबोनाची की सेटिंग है, आपको सब कुछ ऑन नहीं रखना, नहीं तो क्रिस्टल हो जाएगा। तो आपको उसे क्लियर कर लेना है, सब कुछ आपको इस तरीके से रखना है और उसके बाद आपको यहाँ ओके पे क्लिक कर देना है बस। अब ये जैसे लेवल है, मैंने लेवल के बारे में बहुत ज़्यादा बातें कर ली हैं अपने चैनल पे कि लाइक आप लेवल कैसे निकाल सकते हो। अगर आपने नहीं देखा वो वीडियो तो मैं लिंक उसका दे दूंगा आई बटन में, आप जाके देख सकते हो या एंड स्क्रीन में। पर मैं आपको छोटे में बता देता हूँ कि हम लोग लाइक लेवल कैसे निकालना है। अब जैसे आप देखते हो कि इतना बड़ा ये मोमेंटम हुआ है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि यहाँ बहुत तेज़ी से शार्प सेलिंग आई है, ठीक है। तो मतलब जब यहाँ शार्प सेलिंग आई है तो ये एक इंपॉर्टेंट जोन बन जाता है। तो हम इसे टॉप से लेकर बॉटम तक जो मेजरमेंट वाला टूल होता है वो लेंगे और उसके बाद एक इस तरह से लाइन लेंगे और यहाँ डाल देंगे, देख रहे हो। बस इस तरह से हमारा एक लेवल बन के तैयार हो गया। और मैंने इसी तरह से कर करके कर करके आपको चार्ट पर ये जितने सारे ये लेवल्स दिख रहे हैं, मैंने ये सारे लेवल इसी तरह से निकाले हैं क्योंकि मैं इस पर बहुत दिनों से काम कर रहा हूँ। एक हमें ऐसा पैटर्न चाहिए जहाँ हमें फिबोनाची हमारा परफेक्ट 51% और 61% के बीच में कहीं मिले। तो आपको दिखता है सेम वही सेटअप आपको यहाँ भी एक बार बनता हुआ दिख रहा है। अब हमें क्या करना है, एक्सटेंशन लेना है और फिर टॉप से लेके बॉटम और जहाँ हम एंट्री करने वाले हैं वहाँ हमें इस तरह से लगा लेना। अब देखो एक और लोगों को दिक्कत ये आता है कि वो लाइक कहते हैं कि जब ये यहाँ होता है तो ये पूरा प्रिंट हुआ नहीं रहता है, कभी-कभी गायब हो जाता है और कभी-कभी मतलब प्रिंट हो जाने के बाद ये 3-4 बॉक्स संग ही बन जाते हैं, तो हमारा एंट्री नहीं हो पाता है। तो गाइस आप लोग इस बात को समझो कि Renko में रीप्रिंटिंग की वो प्रॉब्लम नहीं है, Renko का वो फीचर है, वो उसी तरह से काम ही करता है। तो आप लोग इससे पहले बैक टेस्ट कर लो कि आपका कॉन्फिडेंस आ जाए, और जब ऐसा कुछ पैटर्न बनने लगे तो आप लोग उसी रनिंग में आप लोगों को एंट्री करना होगा। ये आपका रिस्क है, मतलब ये आप ड्रॉबैक बोल सकते हो Renko के साथ कि जब ये पूरा प्रिंट नहीं हुआ, अभी रनिंग होगा तभी आपको एंट्री करना है और इसके नीचे का कहीं 15-20 पॉइंट का एक एसएल लगा लेना है, 10-15 पॉइंट का बस। तो अब आपको दिखता है कि हमारा सेटअप बना, हमने एक्सटेंशन भी लगाया और इसमें भी 61% मिला और उसके बाद आपको दिखता है कि घूम फिर के नीचे आ गया। तो अगर आप यहाँ देखोगे कि लाइक हमारी एंट्री यहाँ हुआ और इसमें अगर आप देखोगे तो हमारा आपका 7 से 8 पॉइंट का एसएल होगा और एक वन इस टू टू यानी 17-18 पॉइंट हम इस तरह से नॉर्मली लेके निकल जाते हैं। पर अगर आप देखोगे तो ये यहाँ तक गया, ठीक है। पर हम लोगों का क्या है कि अगर जब वो रिवर्स आने लगे तब हम लोग निकलेंगे। तो अब जैसे आपको दिखता है कि ये इतना गया और इसके बाद जाने के बाद ये फाइनली रिवर्स आपको यहाँ आता हुआ दिख रहा है, तो आप यहाँ निकल सकते हो। या अगर आप थोड़ा और डीप ट्रेल करना चाहते हो तो आप देखोगे कि यार देखो ये हमारे ये जो 100% का लेवल है इस लेवल को भी ये तोड़ रहा है यहाँ। तो आप लोग क्या करोगे, आप लोग यहाँ निकलोगे। तभी भी अगर आप यहाँ निकलते हो तो 27 पॉइंट लेके निकलोगे। अगर आप यहाँ निकलोगे कि लाइक ये हमारे लेवल को ब्रेक कर रहा है तो हम यहीं निकल जाएँ, तो आप 47 पॉइंट लेकर निकलोगे। वो भी मैं निफ्टी की बात कर रहा हूँ, ठीक है, बैंक निफ्टी की मैं बात नहीं कर रहा हूँ। तो गाइस इस चीज़ को जरा आप लोग बहुत ध्यान से समझ लेना, क्योंकि ये दिक्कत जब भी आप लोग ट्रेड करोगे तो आपके साथ होने वाला है। तो अब जैसे यहाँ देखो, यहाँ भी हमारा ट्रेड बन रहा है, तो अब कोई जैसे यहाँ से लेकर फिबोनाची यहाँ तक लगाएगा तो उसके लिए एक 5 स्टार सेटअप बन रहा है, ठीक है। पर अब अगर कोई मान लो ये इस चीज़ को छोड़ देता है, कोई यहाँ से फिबोनाची लेके यहाँ लगाता है, तो उसको दिखेगा कि हमारा ये जो लेवल है ये लेवल आया ही नहीं, बीच से ही फिबोनाची निकल गया। तो अब उसको क्या करना चाहिए कि लाइक अब वो फिर से यहाँ से फिबोनाची लगाए एक, वो ज़रूरी है, या जो ये प्रीवियस लो है इसी का ये लो और हाई मार्क करे। तो अब जैसे अगर आप इसी का लो और हाई देखोगे तो यहाँ हमारा एक और 5 स्टार सेटअप बन रहा है, यहाँ हमारा एम पैटर्न, यहाँ हमारा डब्लू पैटर्न था और यहाँ एम पैटर्न है। पैटर्न दोनों डिफरेंस हैं पर हमारा ट्रेड दोनों में ही 5 स्टार बन रहा है। तो अब हमें किस पे ट्रेड करना चाहिए, किस पे ट्रेड नहीं करना चाहिए, दोनों ही काम अच्छे करते हैं, पर जो डब्लू पैटर्न है वो बाइंग के लिए अच्छा काम करता है। तो अगर आप एम पैटर्न कुछ आपको इस तरह से बनता हुआ दिख रहा है और उसका एक लेग नीचे दूसरा ऊपर है, तभी भी आप लोग इसमें जो इसका पहला लेग है वहाँ से लेके जो इसका दूसरा हेड है वहाँ तक आप लोग फिबोनाची ड्रॉ करके इस तरह से अगर एक्सटेंड करते हो तो आपको एक सेटअप बनता हुआ दिख जाएगा। हमें बाइंग करने के लिए एक ज़रूरी है कि उससे पहले एक हमें सेलिंग देखने को मिले, ये बहुत ज़रूरी है। अगर ये नहीं होगा तो हमारा ये आगे वाला उतना अच्छा रिजल्ट नहीं देगा। तो अगर आप लोग ये चाहते हो कि हमें एक अच्छा सक्सेसफुल सुपर ट्रेड मिले तो आप उस जगह पर क्या करो जहाँ एक पहले अच्छा खासा सेलिंग हुआ, क्योंकि उसके बाद फिर हमारे ट्रेड में मतलब ज़्यादा पोटेंशियल होता है कि हमें एक बड़ा पॉइंट देखने को मिल जाए। तो गाइस ये एक ऐसी स्ट्रेटजी है जो आपको साइडवेज मार्केट में आपके लॉसेस होने से भी बचाती है। अब वो कैसे होता है मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। अब जैसे आपको दिखता है कि ये पूरा साइडवेज मार्केट है, इसमें आपको बहुत सारे इस तरह से डब्लू पैटर्न बने हुए दिख रहे हैं या कुछ लोगों को ऐसे एम पैटर्न भी बने हुए इसमें दिख रहे होंगे। तब ऐसे मार्केट में आपके लॉसेस ना हो, ज़्यादा पैसे बच जाएं, आप वो कैसे कर सकते हो। तो कैसे देखो, जो हमारा फिबोनाची है ये मतलब मास्टर टूल है। आप लोग इस पर जितना ज़्यादा स्टडी करोगे आपको इस टूल से उतना ज़्यादा प्यार होता जाएगा। शुरू से शुरू करते हैं कि लाइक यहाँ शुरू करते हैं क्योंकि यहीं के बाद ज़्यादा साइड है। बॉटम से लेकर टॉप तक आपने फिबोनाची लगाया, क्या हमारा सेटअप बना? नहीं, क्योंकि हमारे फिबोनाची लेवल के नीचे निकल गया, ठीक है, सेटअप नहीं बना। और क्या यहाँ से यहाँ तक सेटअप बना? नहीं बना। और अगर क्या यहाँ से यहाँ तक सेटअप बना? नहीं बना, ठीक है। और अगर आप यहाँ से यहाँ देखते हो सेटअप बना? नहीं बना। हमारा सेटअप ही तभी बनता है जब मार्केट एक रैली देने वाली हो। अब जैसे अगर आप यहाँ देखोगे तो लाइक ये कुछ बॉटम पे वैसे पॉइंट है जहाँ हमारा सेटअप बहुत बार बना है और यहाँ से हमें एक रैली भी देखने को मिली है। अब जैसे आप देखोगे कि इतना बड़ा गैपिंग है, बीच में बीच में कोई लेवल ही नहीं है, पर यहाँ से एक सेलिंग आए, मतलब साफ फॉल आया है। तो आप लोग क्या करोगे कि जो ऐसा है, जो अगर आपको कहीं ज़्यादा गैप दिखता है तो आप लोग वहाँ इस तरह से बीच में एक लेवल डाल सकते हो, या अगर आपके पास दो बड़े बड़े लेवल्स हैं और उनके बीच में आपको गैपिंग दिखता है तो आप लोग सिंपली क्या करो कि इस तरह से आप लोग बीच में लेवल डाल दो तो आपके लेवल्स बन जाएंगे, ठीक है। तो आपको ऐसे ही ढेरों सारे लेवल बना लेना है। तो अगर आप यहाँ देखोगे तो क्या यहाँ हमारा फिबोनाची का सेटअप बनता हुआ दिखता है? नहीं बना, ठीक है, कोई बात नहीं। अब लोग देखेंगे कि क्या यहाँ से लेके यहाँ तक सेटअप बना? नहीं बना। क्या यहाँ से लेके यहाँ तक बना? नहीं बना। पर क्या यहाँ से लेके यहाँ तक हमारा सेटअप बना? तो आपको दिखता है कि हाँ, बिल्कुल ही एग्जैक्ट मोमेंट से आके हमें सेटअप बनता है, ठीक है। और एक बात जो मैं आप लोगों को क्लियर कर दूं कि लाइक क्या ये हमारा मतलब बॉटम है, तो क्या हम यहाँ से लेके यहाँ तक इस तरह से ड्रॉ कर सकते हैं? कर सकते हैं, ये भी काम करता है। पर ये मतलब एक जब आप एक बड़े टाइम फ्रेम के लिए काम करना चाहते हो, यानी कि पोजिशनल जाना चाहते हो, तब के लिए ये अच्छा होता है, ठीक है। पर अगर आप इंट्राडे ट्रेड करते हो तो आपको जो latest swing high swing low है वो यूज करना है। लेटेस्ट में क्या है, अब जैसे मान लो मार्केट यहाँ चल रहा है तो ये आपका लेटेस्ट स्विंग लो है और ये लेटेस्ट स्विंग हाई है, तो आपको इन्हें फॉलो करना है। तो कुछ इस तरह से आप लोगों को अगर आप इंटरडे पे काम करते हो तो आपको इसे फॉलो करना है। एग्जैक्ट हमारा आपको दिखता है कि सेटअप बना। सेटअप बनने के बाद अगर कोई इसमें डब्लू पैटर्न देखेगा तो उसको इस तरह से एक डब्लू भी बनता हुआ दिख जाएगा, ठीक है। तो हमारा पैटर्न भी बन गया, हमारा सेटअप भी बन गया। अब हमें क्या लेना है, एक्सटेंशन लेना है, टॉप से लेकर बॉटम तक इस तरह से मार्क लेना है। और हम जहाँ अपनी एंट्री करने वाले हैं, एंट्री यहाँ कर रहे हो, आपका स्टॉप लॉस कहीं यहाँ दस पॉइंट के अंदर होगा और आपको दिखता है कि इस तरह से जो वन इस टू टू वाले हैं वो यहाँ निकल जाएंगे, ठीक है, बीस बाईस पॉइंट लेकर वो निकल जाएंगे। पर अगर जो लोग इस एक्सटेंशन का यूज करेंगे तो ऐसा अगर कोई एक रैली भी अगर आपको पकड़ में आ गया, ठीक है, तो आपको क्या दिखता है कि लाइक ऑलमोस्ट आपको 124 पॉइंट की ये एक रैली देखने को मिली है, ठीक है। आपने क्या किया, किसी भी आपने एक एक्सटेंशन टूल यूज किया जिसकी मदद से आपने एक रैली पूरा एंजॉय कर लिया। तो ये कुछ इस सेटअप का पावर है कि जब साइडवेज होता है तो हमारा सेटअप नहीं बनता। अब जैसे मैं आपको और भी एग्जांपल दिखा देता हूँ।
अब जैसे यहाँ से लेके यहाँ तक अगर आप देखते हो तो हमारा सेटअप बना, नहीं बना। अगर आप यहाँ से लेके यहाँ तक देखते हो कि हमारा सेटअप बना, नहीं बना, ठीक है। तो इस तरह से ये जो टूल है ये काफ़ी फ़ायदेमंद है। अब जैसे यहाँ से यहाँ तक देखते हो सेटअप बना, यहाँ से यहाँ तक सेटअप आपको दिखता है बना, और अगर आप ऐसे में ट्रेड करोगे तो ऐसे जाएगा, क्योंकि हमें क्या करना था, लेटेस्ट स्विंग हाई से लेटेस्ट स्विंग लो तक मार्क करना था। तो आपको दिखता है कि यहाँ हमारा सेटअप नहीं बना। तो आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा कि इस चीज़ को कैसे यूज करना है। तो मैं एक बार फिर से आप लोग को जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उनका मैं आपको रिकैप करा देता हूँ। हमें सबसे पहले हमें क्या देखने को मिला कि एक पहले फॉल आना चाहिए इस तरह से, ठीक है, तभी हमें एक बड़ा ट्रेड मिलेगा। तो हमें हर जगह इस सेटअप को यूज नहीं करना है, ठीक है। ये सेटअप उतना नहीं बनता है रेगुलर, पर जब बनता है तो अच्छे टारगेट दे के जाता। तो एक फॉल आना चाहिए, फॉल आया है, पहला टिक। दूसरा टिक यह है कि क्या हमारे लेवल से वो चीज़ मतलब बाउंस बैक कर रही है या हमारा लेवल कुछ वहाँ बन रहा है नहीं बन रहा है। तो हमारा ट्रेड यहाँ बना, हमारा लेवल यहाँ है, ये अगर मैच हो रहा है तो एक और पॉइंट उस पर बढ़ जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे दो पॉइंट हो गया। तीसरा पॉइंट ये कि क्या फिबोनाची सही बैठ रहा है, एग्जैक्टली अब देख रहे हो हमारे लेवल से बाउंस बैक जा रहा है, ठीक है। इसके बाद हमने एक्सटेंशन लगाया और हमने जो हाईएस्ट है वो यहाँ तक लिया, और इसके बाद आप चाहो तो मैनुअली ट्रेल कर सकते हो या आप यहाँ अपना प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो। तो आपने देखा कि कितने सिंपल तरीक़ों से हमने इसका यूज किया, और इसमें बहुत बार क्या होगा कि आपको ओवरनाइट भी ट्रेड ले जाने पड़ेंगे, तो वो आप धीरे धीरे जब आपका प्रैक्टिस हो जाएगा तो आप देख सकते हो। तो ये कुछ चीज़ें हैं, एक फॉल आना चाहिए, उसके बाद सब कुछ परफेक्ट बनना चाहिए, तब हमें ट्रेड लेना है। तो हमें कुछ ऐसे ट्रेड मिलेंगे और साइडवेज मार्केट में हमारा सेटअप ही नहीं बनता, और जब बनता है तो बहुत ही अच्छे अच्छे रिजल्ट देता है, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को ये बात समझ में आ गया होगा कि मैंने आप लोगों को सब कुछ सही अच्छे तरीके से मैंने बता दिया। और बहुत बार होगा कि लाइक आपको छोटे टारगेट भी मिलेंगे, हर बार बड़े टारगेट नहीं मिलते हैं, पर अगर एक हफ्ते में एक दो बार बड़े टारगेट मिल जाएँ और बाकी ऐसे छोटे छोटे टारगेट भी मिलते रहें तो उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब जैसे इसी हफ्ते में दो ऐसे छोटे ट्रेड मिले हैं, पर एक दिन ऐसा रहा जिसमें एक आपको ऑलमोस्ट अगर आप देखोगे कि यहाँ से लेके यहाँ तक तो ऑलमोस्ट 141 पॉइंट का एक टारगेट मिला है। तो ऐसे ये एक ऐसा सिस्टम है जिसपे ऐसे ट्रेड बनते रहते हैं। अब आपकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप इसे जितना ज़्यादा बैक टेस्ट करो आपको उतना ही अच्छे रिजल्ट इसमें देखने को मिलेंगे, क्योंकि कोई भी सेटअप प्रैक्टिस मांगता है। आप जितना प्रैक्टिस करोगे आपके लिए ये सेटअप उतना ही अच्छा दिखेगा। तो गाइस अब मैं आप लोगों को बता देता हूँ वीडियो के एंड में कि लाइक आपको कहाँ से कौन कौन से जो मैंने टूल्स यूज किए हैं वो सब आपको कहाँ देखने को मिलेंगे। तो आपको सबसे पहले यहाँ टूल बार पे आ जाना है और जैसे आप यहाँ क्लिक करोगे आपको फिबोनाची देखने को मिल जाएगा और उसी के नीचे आपको देखने को मिलेगा ट्रेंड बेस्ड फिब एक्सटेंशन, जो मैं ये वाला टूल आपको लगा के दिखा रहा था कि लाइक आपको कुछ ऐसे स्टील इस टूल को ड्रॉ करना है। तो ये जो टूल है आपको ये वाला टूल है, ठीक है। आपको ये दोनों टूल यहाँ देखने को मिल जाएंगे और ये बात सिर्फ उन्हीं को पता चलेगा जो इस वीडियो को इस एंड पॉइंट तक देख रहे होंगे, ठीक है। तो चलो कल फिर मिलते हैं किसी और ही ऐसी लर्निंग वीडियो में। और भी ऐसे वीडियो देखने के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और वीडियो को लाइक करना होगा, क्योंकि अगर आप ये चीज़ नहीं करते हो तो अगली बार से यूट्यूब मेरी वीडियो आपको रिकमेंड नहीं कर पाएगा। तो प्लीज़ ये सब कर देना। तो चलो कल फिर मिलते हैं, बाय।